हाय दोस्तों, मैं Er.Prayag Raj Sharma. मैं आज बात करूंगा दोस्तों prime coat over granular base part two के बारे में। तो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि ministry of road transportation and highway में जो Weather season limitations के बारे में बताया गया है कि हमको किस सीज़न में जो है prime coat नहीं करना है, किस कंडीशन में prime coat नहीं करना है। तो इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था कि यदि कोई तूफान आता है या कि बारिश का मौसम होता है या कि सरफेस जो है वो गीली है तो उस टाइम पे हमको prime coat जो है वो नहीं करना है। और जो कट बैग है उसको भी अप्लाई नहीं करना है जब वेट सरफेस रहेगा। तो इसके बारे में भी इसका कुछ पार्ट इसमें दिया हुआ है दोस्तों। तो इसमें बताया गया है कि जो cut bag not be applied to a wet surface, cut bag जो हम अप्लाइड करते हैं वो वेट सरफेस, जो नम सरफेस गीली सतह पर हम अप्लाइड नहीं करेंगे, उसको नहीं लागू करेंगे, नहीं डालेंगे। इसके बाद दोस्तों इसमें बताया गया है कि surface which are to receive emulsion primer should be damp but no free or standing water shall be present. Surface can be just wet by very light sprinkling of water. तो दोस्तों इसमें कहा गया है कि जिन सतहों को इमल्सन primer प्राप्त इमल्सन primer करना है वो नम नहीं होनी चाहिए, मतलब गीली नहीं होनी चाहिए, लेकिन कोई खाली या खड़ा पानी, मतलब उसमें कोई स्टैंडिंग वाटर नहीं होना चाहिए कि बहुत सारा पानी जो मौजूद रहता है वो पानी उसमें नहीं होना चाहिए। और पानी के और लगभग उसमें क्या है कि हल्का पानी का जो है छिड़काव होना चाहिए। सतह सिर्फ गीली होनी हो, हो सकती है, लेकिन उसमें पा, पानी जो है वो भरा हुआ नहीं होना चाहिए, स्टैंडिंग वाटर नहीं होना चाहिए। उससे जो सरफेस है वो फ्री होना चाहिए, वाटर से फ्री होना चाहिए। तो इस प्रकार की सरफेस होना चाहिए, उसमें जो है दोस्तों हमको prime coat करना है। इसके बाद दोस्तों इसमें क्लॉज सेक्शन पाँच सौ में क्लॉज पाँच सौ दो पॉइंट चार में कंस्ट्रक्शन के दौरान हम कौन से इक्विपमेंट का यूज करते हैं prime coat करने के लिए, उसके इक्विपमेंट के बारे में दोस्तों इसमें clause पाँच सौ दो पॉइंट चार पॉइंट एक में बताया गया है ministry of road transportation में। और कहा गया है इसमें कि the primer shall be applied by a self propelled or towed bitumen pressure sprayer equipped for spraying the material uniformly at specified rates and temperatures. Hand spraying shall not be allowed except in small areas inaccessible to the distributor or in narrow strips where primer shall be sprayed with a pressure hand pressure or as directed by the engineer। तो दोस्तों इसमें कहा गया है कि primer को एक स्वचालित या टोड बिटुमिन प्रेशर स्प्रेयर द्वारा जो है वो डाला जाएगा, ग्रेनुलर सरफेस के ऊपर डालना चाहिए। और जो भी उसमें मटेरियल हैं उस उनकी दरों को उनकी दरों को तापमान समान तापमान के रूप में उसको छिड़क छिड़काव करने में जो सक्षम हो, तो ऐसा स्वचालित हमको primer का यूज करना है। सेल्फ प्रोपेल्ड या टॉप बिटुमिन प्रेशर स्प्रेयर का यूज करना है, इक्विपमेंट का यूज करना है जो बराबर मात्रा में और समान तापमान में और बराबर दरों में मटेरियल जो है वो स्प्रे करे ग्रेनुलर सरफेस के ऊपर। और इसके बाद दोस्तों इसमें छोटे क्षेत्रों को छोड़कर जहां वितरक के लिए दुर्गम या संकीर्ण पट, पट्टियां हैं, जहां मतलब ऐसे स्थान हैं जहां हम prime coat नहीं कर सकते हैं, तो जहां prime coat को प्रेशर हैंड स्प्रेयर से स्प्रे किया जा किया जाएगा। जहां भी ऐसे ऐसी स्थिति आती है कि नैरो रोड है या कि बहुत सकरा रोड है, तो उस कंडीशन में वहां हमको hand spray pressure hand sprayer से हमको prime coat जो है वो स्प्रे करना है ग्रेनुलर सरफेस के ऊपर। और यह इंजीनियर द्वारा निर्देशित होना चाहिए, इंजीनियर द्वारा अप्रूव्ड होना चाहिए। और हाथ से छिड़काव की अनुमति जो है वो इंजीनियर ही देगा या कि नहीं देना चाहिए, नहीं दी जाएगी। तो इसके बारे में जो है वो इंजीनियर के ऊपर रहेगा कि इंजीनियर क्या करता है, अप्रूवल देता है या नहीं देता है। तो इसके बारे में इसमें बताया गया है दोस्तों कि हम दो कंडीशन में, या कि स्वचालित मशीन हो जो सेल्फ प्रो प्रोब्ड या टॉप्ड बिटुमिन प्रेशर स्प्रेयर के द्वारा हम primer को स्प्रे करेंगे ग्रेनुलर सरफेस के ऊपर, या कि हम प्रेशर हैंड स्प्रेयर के द्वारा हम prime coat करेंगे। जहां नैरो स्ट्रिप्स हैं, जहां ऐसा लगता है कि जहां सकरा है, जहां पर ये जो वाहन है primer करने वाले वो नहीं जा पाएंगे, तो वहाँ हैंड स्प्रेयर के द्वारा हम इंजीनियर की अनुमति लेकर उसे हम prime coat कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद clause five zero two point four point two में प्रिपरेशन ऑफ रोड सरफेस, दोस्तों इसमें बताया गया है कि हम ग्रेनुलर सरफेस में prime coat करने के पहले हम उसकी तैयारी कैसे करेंगे, उसको उस सरफेस को ग्रेनुलर सरफेस को किस प्रकार से बनाएंगे उसमें prime coat करने के लिए। तो इसमें इसी के बारे में कहा गया है कि the granular surface to be primed shall be swept clean by power brooms or mechanical sweepers and made free from dust. All loose material and other foreign materials shall be removed completely. If soil murum binder has been used in the W B M surface, surface, part of this should be brushed and removed to a depth of about two millimeters so as to achieve good penetration. तो दोस्तों इसमें कहा गया है कि प्राइमेट की जा, जाने वाली जो ग्रेनुलर सतह को सरफेस को जो पावर ब्रूम है या कि मैकेनिकल स्वीपर के द्वारा उसको साफ़ किया जाएगा और वहाँ जो धूल उपस्थित होती है उसको वहाँ से रिमूव किया जाएगा और सभी लूज पार्टिकल्स जो रहते हैं उसमें और अन्य जो फॉरेन मटेरियल रहता है उसको पूरी तरह से वहाँ वहाँ से हटा दिया जाएगा। और यदि डब्ल्यू बी एम सतह में मिट्टी, मुरुम या बाइंडर का उपयोग किया गया है तो इसके कुछ हिस्से को ब्रश के द्वारा जो है वो रगड़ कर निकाला जाना चाहिए और लगभग दो एम एम की गहराई तक इसे हटा दिया जाना चाहिए ताकि इसमें अच्छे तरीके से जो है पेनिट्रेशन प्राप्त हो सके। इसके बाद दोस्तों इसमें clause five zero two point four point three में एप्लीकेशन ऑफ बिटुमिनस primer के बारे में बताया गया है और कहा गया है इसमें कि after penetration of the road surface as per clause five zero two point four point two और the primer shall be sprayed uniformly at the specified rate. The method for application of the primer will depend on the type of equipment to be used, size of nozzles, pressure at the spray bar and speed of forward movement. The contractor shall demonstrate at a, a spraying trials that uh, the equipment uh, method to be used is capable of producing a uniform spray within the tolerance specified। तो दोस्तों इसमें कहा गया है कि clause five zero two point four point two के अनुसार सड़क की सतह को तैयार करने के बाद primer को समान रूप से उसके ऊपर जो है वो छिड़काव किया जाएगा और primer लगाने का तरीका इस्तेमाल किए जाने वाले उपकरणों के प्रकार, नोजल के आकार और स्प्रे वार पर दबाव और आगे बढ़ने की गति पर निर्भर करेगा। और ठेकेदार जो रहेगा वो छिड़काव टेस्ट में टेस्ट भी करेगा कि इसमें जो rate of spray test होता है वो ठेकेदार द्वारा किया जाना चाहिए कि उपयोग किए जाने वाले उपकरण और विधि जो है उसके टॉलरेंस में है कि नहीं है, ये भी उस ठेकेदार सुनिश्चित करेगा और उसके भीतर ही एक समान रूप से स्प्रे का जो है वो प्रोड्यूस करने में कैपेबल हो तो इस प्रकार के उपकरण का उसमें यूज करेगा, उपयोग करेगा। तो इसके बारे में इसमें बताया गया कि जो यूनिफॉर्म स्प्रे करे ग्रेनुलर सरफेस के ऊपर तो इस प्रकार का हमको इक्विपमेंट यूज करना है। इसके बाद दोस्तों इसमें बताया गया है, कहा गया है कि no heating or dilution of S S between S S one bitumen emulsion and shall be permitted at site. Temperature of cutback bitumen shall be high enough to permit the primer to be sprayed effectively through the jet of the spray and to cover the surface uniformly। दोस्तों इसमें कहा गया है कि S S one bitumen emulsion को गर्म करने या पतला करने की अनुमति नहीं दी जाएगी और साइट पर इसकी अनुमति होगी और कट बैक बिटवीन का तापमान इतना अधिक होना चाहिए कि primer को स्प्रे के जेट के माध्यम से प्रभावी ढंग से स्प्रे करने की अनुमति दी जा सके और सतह को समान रूप से कवर किया जा सके। तो इसके इस इस प्रकार से हमको prime coat करना है और इस प्रकार से जो इक्विपमेंट इसमें बताए गए हैं उन इक्विपमेंट का उपयोग करके हमको साइट पे prime coat.